बचो आज हम यहां पर सॉल करने वाले हैं कक्षा नौ बेसे गड़ित प्रष्ण बैंक सॉल्यूशन 2022 ठीक है तो एक्जाम आप बहुत ही पास हैं तो आपको प्रष्ण बैंक सॉल करना ही पड़ेगी देखिए आज हम पात करने वाले हैं पर पार्ट तीन जिसका नाम निर्दे सांग जियामिती क्या होता है देखो इसके जितने भी कोशन से वह अधिकतर एक नंबर के और दो नंबर के यानि उटी वाले कोशन ठीक है तो कोशन जो आम उनको दिये हुए उनको हम बाद में सॉल करेंगे पहले हम इसके थोड़े से बेसिक को समझेंगे क्योंक निर्दे सांग थोड़े को देखे इस टारीके से हम क्या करते हैं एक रेका कहिंच लेंगे और इस रेका को हम बोलते हैं 36 शैथिसरा काति क्या बोलते हैं सको हूं शैथिसरेका हम namo कि के जो लेटी ओउर आपी उसे क्या बोलते हैं आछा इस चैधिसरेका जाते हैं और इसमें इस तरीकी से क्या नमबर आते हैं वो आते हैं minus one minus two minus three और minus four और minus five समझभा है यानि कि zero से इधर की और नमबर क्या होते हैं बढ़ते हैं और इधर की और नमबर क्या होते हैं कम होते हैं ठीक है तो यह तो है 36 रेखा क्लिए अब इसी तरीके से इसमें क्या है एक रेखा और बनती है इस तरीके से ठीक है ऐसे खड़ी रेखा बनती है इस तरीके से, इस रेका को बोलते हैं, यह जो सीधी रेका हमने बनाई है इस तरीके से, ठीक है, इस रेका को बोलते हैं क्या, उर्द्वा धर रेका, धान से देखना बच्चो, ठीक है, प्रस्ण मेंग के कोशन आप आराम से कर लोगे, बस इसको थोड़ा सा समझ लीजे, इस इस तरीके से बढ़ेंगे ख्याओं और भी सिक्स और इदर – two minus three minus four यह क्या हो गया माइन्थ five č समझेमा बाच्च क allow तो इस तरीकी का जुट सिनब यार होता है इस पूरे को बोलते हम कारतिय Cal क्या बोलते हैं इसको कार्तिय तल पहली बात समझ लें इसको क्या बोलते हैं उर्दा धर्रेखा ये कौन से उर्दा धर्रेखा ठीक है और 36 रेखा से मिलकर क्या बनता है कार्तिय तल बनता है ठीक है कार्तिय तल बनता है इतना तो समझ में आगया आपको अब देखिए जो 36 र होती वाली रेखा इसको बोलते हम ईक्ष यानि यह इस कमान और यह चायक का मान यह जैसे एकश कमान एक ये बंदू हो गया एकस कमान फेर ring यह Man पांच पांच ईस तरीके से मे dunno जींग है अगर एक्स कमान माइनस का आता है तो इस इस और इसको बोलेगे हम लोग यहाँ पे ये होग घ तो समझ में आगे आप लोगे तो यह क्या होती है इसमें जो X का मान होता है यह X अक्ष है ठीक है इस X के मान को बोला जाता है X अक्ष के जो भी मान होते है आपको याद रखना है X के मान को हम कार्थितल में क्या बोलते है भुज बोलते हैं, X के मान को क्या बोलेंगी? भुज बोलेंगी, ठीक है? और जो बाई का मान होगा, चाहे वो प्लस का हो, चाहे मैनस का, तो बाई के मान को हम बोलेंगे क्या? बाई के मान को हम बोलेंगे कोटी, ठीक है? याद रखना आपको, X के मान को क्या बोलेंगे? को का त inté यहां पर भूला जाता है मूल बिंदू को क्या करते हैं उससे क्या बोलते हैं मूल बिंदू कि यहां पर इक्स कमान क्या है यहां पर यहां पर कि command भी कवी कमान जीड़ें तो यानी कि 0 जीरो चीरो ठीक है तो इसको बोलते है निर्दे सांग ठीक है हमेसा ध्यारक पहले एक्स का माना आएगा तरीक से तो पहले क्या आएगा पहले भुजाता है और बाद में क्या आती है कोटी आएगी ठीक है पहले भुझा आएगा और बाद में क्या आएगी कोटी आएगी ध्यान से देखते जाना इन सभी कोशन को ठीक है फिर आप आराम से कर लो ठीक है जैसे अगर आपको दे दिया यहां पर चार और तीन इस तरीके से दे दिया चा मयला जो मानों होता है वो भूझ होता तह इसका बूझ कितना हो गया इसका बूझ कितना हो गया चार हो गया कि Oh yes yeah पंवह लिए कोटी है इसके कितनी है यह किने सम uy आ गया यह कोधकर अ औ När यह वह को नंबर देए दिया क्या मइनस का दू और एक 3 ठीक अब बूझे कोई आप भुज बताईए इसका भुज कितना है ठीक है तो भुज कामान कितना है यह पहले यह last começ मासि का कदो अगर कोटी पूस्ता तो कोटी कमान कितना होता है स्थीन होता है इंदत्र को यह याद रखने जीरो भूज क्या वता है कोटी क्या होती है अमने समझ लिया अब देखिर यह जो यह जू रोएक है यह कितने भागों में बठी है इसमें इसे हैं चार है कौन कौन सा है इसको उना हम प्रातमस इसको क्या बोलते है थो थे हैं ठीक है और सको क्या बोलते हैं जट नच्रत अर्शा में यानने की आरा हमदगए से जोटा है औरहों में ऌणने कार्थीता है यहां आप sailed ho appreciate क्षैदा पहले का मान का यह जो भी होगा आपको इस ठाज ठिक है तो पहला इन दोनों से मिलके बना है इस उसे चतरतांस का नाम है lettuce याद रखना बहुत ज्यादा काम काँ ठीक है और यह बाला देखें यहां पर estimant कॉ मारन कशले है माईनस का बाइक कमान किया सा है भी कमान किस है प्लस का एस का मैन स्का इस का नाम क्या है माइनस प्लस तीसरे का नाम क्या है देखो दोनों ही माइनस है यहां पर एक्स कमानी माइनस और इसका है माइनस माइनस ठीक है और यहां पर देखो यहां पर एक्स कमान कैसा है प्लस का और भाई कमान क्या है माइनस तो यह क्या है प्लस माइनस ठीक है याद रखन 200 कि मिलेंगे यान्यारा भूजभी प्लस नवी प्लस का होगा और कोटी बीकिकी घूति नीश्वर्णारी अबकर सब्सक्रांठ्स इसे था थे अब क्या उगा जयéntवाक मैंणने को यह पूछ यह और दो किसी चेटरतांस में इस्तेत है चार आफ लू किसो चत्र थांस में इस्तित हैं ठीक है तो हमारा उत्तर क्या होगा देखो पहले आपको यहां पे चैने देखने हैं पहली वैल्लू किसकी है माइनस की और दूसरी वैल्लू का है कि है प्लस की है कि नहीं गुचार माइनस का है और दो प्लस का यानि कि माइनस प्लस माइनस प्लस क से दिर से यह ल स्वखे में अब A q2 को ठीकर करना है इसी तरीके से आपको कोई भी कोश्चन आपाराम से कर सकते हो ठीक एक है अब हो गया की नहीं जैसे अगर आपको ये दे दिया 4 और 3 बता है ये से 4 सब्सक्राइब माएनिस कौन इसका थाङ है यानि की तीसरी सकत होता ऐसे सब्सक्राइब ठीक है अब चलोा कोशन को साम इसल करते हैं देखेकोशन सामें कुछ या मुलबिंद्यके नियुक्त के जीन इसनां करा होतील है..? यूवते हैं की ने? ठीक है? उसके बाद माईनस दो माईनस तीन किस चात्रतानस में इस्थाइब? तो दिहान रखना दोनों वैलु कैसे हैं? दोनों वैलु कैसी है? दोनों वैलू माइनस की तीसरे चत्रतांस में होती है किस में होती है तीसरे में तो आपका अंसर क्या होगा यहाँ पे तरतीय चत्रतांस ठीक है इसके बाद हमारा गला कोशन निम्न में से कौन सा बिंदू एक सक्ष पर हुसते तो होगा ठीक है तो आप याद रखना एक क्वान जीरो किसमें है ये तो आंसर क्या है आपका 50 ठीक है इसके बाद हमारा अगला कोशन निम्निक में कौन सा बिंदू बाई एक्ष परिस्तित होगा आपको यह वताना इंड मैं से कौन सा बाई परिस्तित होगा बाई पर तो आपको बाई पर याद रखना अगर कोई बि जाएगा कि कर लोगे इसके बाद आता हमारा अगला कोशन अठीक कर लोगे इसके बाद आता है और अगला कोशन डाल में और देखिए हमारा अगला कोशन यह है किसमें क्या है माइनस––– 4 चतर自च में इस्तितता है , आपको पता है न ये प्लस–– कोन सि चतर自च में इस्तित होता है देखिए , प्लस––– 4 कोन सि चतर th found का नाम है तो माइनस किसका है चतुर्थ का ठीक है तो आपका अंसर क्या हो जागा इसमें चतुर्थ चतुर्थ आंस के लिए कर लोगे इसके बाद हमारा अगला कोशन है यहां पर सत्य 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 में क्या देखो मूल बिंदू से भुज और कोटी दोनों सुनने होता है मूल बिंदू पर बिलकुल सत्य है यह ठीक है तो हमारा आंसर क्या हो जागा यह सत्य हो जागा ठीक है बायक्ष में भुज सुनने नहीं होता है बायक्ष पर आपको पता है बायक्ष पर क्यो बिंदू होगा तो भाई कमान सब ठीक है लेकन बोजकामान क्या होगा जीडर ओगा ठीक है, इस तरीकिस होगा तो यह क्या है असद्थ यह पर भुज सूने नहीं होता तो यह क्या है असद्थ इ colors डों का मान क्या होता है सून में सटेथ होता है बिंदू दो और तीन परत्म चत्र थांस में दोनों प्लस के यानि कि हां तो यह क्या हो गया हमारा सट्थ भी जो बिंदू माइनस 12 क्ष्प परिष्ट्थ और को दो यह सब ठीक है असत्य है कर लोगे कैसे पता चला कि यह सत्य है क्योंकि माइनस ठीक है अगर यह बिंदू यह परिस्थत होता तो क्या एक्स कमान क्या होता जीरो होता ठीक है यह माइनस बन यहां पर नहीं होता यहां पर क्या होता जीरो ठीक है तो कर लोगे इसके बाद हमारा अगला कोशन देखिए अगला कोशन है यह रिक्ते स्थानों की पूर्ति कीजिए रिक्ते स्थानों की पूर्ति करने रिक्ते स्थानों में क्या क्या देखो निर्दे संग तल में एक सक्ष और वाइक्ष के प्रच्षद बिन्दू को क्या कहते हैं तो आप का अंसर हो गए यहां पे X अक्वार Y X के मूल बिंदु बोलते हैं क्या बोलते हैं उसे? मूल बिंदु, लिखलोगे ठीक है, इसके तो यह हमने भर दिया है कालिस्तान, ठीक है तो आप इसको कंप्लीट कर ले इसके बाद आता है हमारा अगला कॉशन क्या है कार्थी तल में किसी बिंदु की इस्तिती निर्धायत करने वाली 36 और उर्दा दर्रीकाव का नाम क्या है ठीक है तो हमारा उत्तर है यहां पर क्या होता है 36 और उर्दा दर्रीकाव का नाम ठीक है तो होता है कार्थी अक्ष बोलते हैं उसे क्या बोलते हैं उसे मूल बिंदू कहा जाता है क्या कहा जाता है मूल बिंदू कहा जाता है हो जाएगा ये इसके बाद हमारा लास्ट कोशन है कार्ती तल को एक्स और बायक्ष द्वारा कितने भागों में भाजित किया जाता है ठीक है तो कार्ती तल में X-Aksh और Y-Aksh को चार भागों में भाजित किया जाता है कितने भागों में भाजित किया जाता है चार भागों में आपको याद रखना है ठीक है कि चार भागों में वाज़त किया जाता है ठीक है और उन्हें क्या कहा जाता है तो इसका महरा उत्तर है इन्हें चाहा जाता है ए को ठीक याद हो जाएगा नेक्या का जाता है इन्हें चैत्रतांस का जाता है क्लियर हो गया आप ambition हमारा जो लास्ट कोशन है वह बताने वाले यापको मिइस का रखाया है प्रश्ण करवांग चार बिंदू पांच साथ की भूज और कोटी का नाम बताईए ठीक है बिंदू क्या दिया हमको 57 ठीक है तो इसमें भूज कितना है बुज मतलब क्या एक्स कमान यानि पहली वैलू निकि 5 और कोटी कितनी हो जाएगी कोटी यानि दूसरी वै पाल यांनि रखना है ठीक है इस वाले ट्रापको आपको धिहान में रखना है अगर आप आपने ये ग्राप समझा है तो आपको कोई दिक्कत नहीं आईगी ठीक है और जी डीधिका है था कि गानिस-10 रफे माइनस और प्लस तो आँको बताए पहला माइनस और दूसरा प ठीक है उसके बाद हमारा दूसरा है दो τीन आपको पता है दो तीन दूनों माइनस माइनस ठीक है यहां पर क्या दियाो चार माइनस पाच вспotzeनी पहला प्रस और दूशला माइनस एला प्लस ओर दूसरा माइनस कौन सा्भ गया हाई झात ठीक है तो यह कौन से में 4 मेंनी चतुरत ठीक तो चाल स्वाद हमारा तीन –4 ठीक है आपको होता है दोने वैलू माईनस की किसमें होती है तीसरे में ठीक है तो आपको यह याद रखना भूंसा हो गया तो रती चतुरतांश ठीक है तो यह था आपका यह चैप्टर आईवह आप लोग को समझ में आए होगा अगर आपको यह समझ में आ तो फ्लीज वीडियो को लाइक का दिए चैनले पे नई होते हैं चैनले को जब सब्सक्राइब का दिए तब तक के लिए जय हिंद बंदे मातरा